के हाई फ्रेंट्स लास्ट टॉपिक जो हमने देखा वो था कनिस्ट स्टेटमेंट्स इन ти शिशा हम देखना जा रहें next टॉपिक. जो यह नि लूपिंग स्टेटमेंट्स हैं उसे लूपिंग स्टेटमेंट्स कहते हैं मतलब कि अगर कुछ line, कुछ code कुछ block of codes अगर हम multiple times run करना चाहे several number of times जिसे कहते हैं तब हम इस loop का use करते हैं मतलब कोई code है वो आपको 10 बार 25 बार, जितनी बार आप run करना चाहे उतनी बार कर सकते हो, एक से जारा बार आपको उस statement को print कराना है, तो हर बार आपको वो print करने के जरूद नहीं है उतनी code टाइप करने के जरूद नहीं है simple उस code को लूप के अंदर रख दीजे, हमारे पास 4 loops है for, while, to while or for each, जो के सीशाप में नहीं add की गई है, fine तो ये जो 4 loop है, इन 4 में सब कोई भी यूज़ का सकते है ये flow chart है ये समझाते है, कि suppose ये condition होती है एक loop में, अगर वो condition true होती है तो ये condition जो code है वो एक line ये 10 line चाहे जितने भी line का हो वो सारे run होंगे, print होंगे, जो भी होगा और उसके बार फिट से ये condition चेक करेंगे और अगर फिट से true होता है तो फिट से ये run होगा मतलब जब तक condition false नहीं होती ही ये loop से बाहर नहीं आएगा तब तक ये loop के अंदर गुमता ही रहेगा फाइन मतलब एक line 10 बार 25 बार जितने भी आप run करना चाहते हो एक से ज़्यादा तब आपको ये 4 में से कोई भी loop का use करना है पहली है first statement first statement उसे repetition control भी कहते है structure मतलब repetition मतलब एक line का multiple times use होना है उसे repetition कहते है तो वो हमें control करना है मतलब जो अगर loop start होती है तो उसे खतम भी होना है तो loop खतम होना ज़रूरी है वरना वो loop infinite में चल जाएगे मतलब infinite times वो print होता ही रहेगा वो stop ही नहीं होगा तो particular मान लोग कोई particular lines of code है जिसे आपको specific number of times गुमाना है मतलब चाहो इतनी बार आपको गुमाना है तो उससे आपको इस loop के अंदर रखना पड़ेगा ये follow up का syntax है और ये उसका flow chart पहले syntax समझते है syntax के अंदर आप देखिए for के अंदर तिन block है पहला है initialization दूसरा है condition और तीसरा है increment initialization में आपको loop कहा से शुरू करने है वो बोलना है condition में आपको loop कहा तक लेके जाने मलब कहा खतम करने है वो आपको यहाँ बोलना है condition में और तीसरा है increment या decrement दोनों में से जो भी आप लेना चाहो increment, decrement क्यों दोनों में से देखिए suppose for example आपने loop ली है चलो 1 to 10 प्रिंट करने है तो मतलब एक जो statement से वो 10 बार आपको प्रिंट करना है तो आपको 10 बार loop गुमानी है तो 1 जो यहाँ लिखेंगे वो इसे हम कहेंगे initialize मतलब loop 1 से शुरू करनी है और कहा तक लेके जाने 10 तक तो condition में हम last 10 रखेंगे और 1 से 10 तक जाना है मतलब यह 10 बार loop गुमेगी तो 1 से 10 तक जाएंगे तो 1 से 2 होना चाहिए 2 से 3 होना चाहिए मतलब value को increment करना है इसलिए हम तब use करेंगे increment प्लस प्लस जो करते हैं और अगर यही loop को 10 बार गुमानी है पर आप उसके reverse भी गुमा सकते हैं मतलब हम 10 से शुरू करके 1 तक जाए और तब उसको decrement यूज करें minus minus जो भी उसकरना है हमें इस statements को multiple times run कराना है तो हमें for loop का इस तरह से इस्तमाल करना है पहले हम value को initialize करेंगे या तो plus से या minus से मतलब 10 हो या 1 जो भी है बाद में increment या decrement का decision लेंगे तो for example 1 से शुरू करते हैं तो condition चेक करेगा अगर condition true है तो particular statement जो है वो code block वो run होगा और उसके बाद increment होगा अगर one set मतलब positive नंबर में जाना है तो और अगर minus में जाना है तो होगा decrement और फिर से वो condition में चेक करेगा मतलब first step पे उसका value वो follow up को start करना फिर condition को check करना true होने पर अंदर के statements को run करना और वो run होने के बाद increment fit से last जो third block है वो last time मतलब statement सारे run होने के बाद चेक होगा और वो increment या decrement होने के बाद fit से वो condition पे जाएगा और अगर true है तो fit से अंदर आएगा मतलब start तो आपको एक ही बार बोलना है ये जो portion है एक ही बार execute होगा loop start होने पर और फिर खत्म होने पर भी एक्जिक्यूट नहीं होगा इसको सिवा आपको start के लिए यूज करना है कि आपको value कौन से value से आपको follow शुरू करनी है फिर condition और फिर increment फिर again condition फिर statement increment condition statement increment और इसमें लोग गुमती रहेगी ये देखे condition block statements increment condition block increment और ये लोग घुमती रहेगी तब तक जब तक अभी condition false नहीं हो मतलब जब ये condition false होगी तब ही ये follow loop के बाहर आएगी मतलब ये condition का false होना भी ज़रूर ही है वरना जैसे मैंने काई वो infinite loop में चले जाएगी now let's see the example example यहाँ पी दिया गा है यहाँ पर हमने follow loop 10 से शुरू किया और 20 पर खतम करनी है और 10 to 20 तक जाना है तो of course आपको increment ही करना पड़ेगा यह full form है a equal to a plus 1 या आप short form जैसे की short hand है operator plus plus वो यूश कर सकते हो तो आप यहाँ पर लिख सकते है a plus plus b और इस line को जो particular statement है वो 10 या 20 बार execute होगा based on the आपकी value जो लिए है fine तो यहाँ पर 10 से शूरू किया है 20 तक खतम करना है और उसका जब run करेंगे तो output ऐसा दिया गया है कि particular a value 10 है 10 is less than 20 चेक करेगा true है मनलब जो value of a हो प्रिंट करेगा then plus plus then 11 11 less than 20 वो फिर से true होगा इसलिए अंदर वाली line फिर से execute होगी तो 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 जैसे value 19 प्रिंट होती है last फिर से increment होगा 20 होगा फिर चेक करेगा 20 less than 20 यह false होगा इसलिए यह false होने पर यह fall loop से बाहर आ जाएगा fine अब इसको practically execute करके यह देखें आपे code ready किया एगा है देखें जो आपने वाहाँ पे show काया था वह यहाँ पे exit answer ऐसा ही है 10, 11, up to 19 तक जाता है fine और जैसे मैंने कहा a plus 1 के बदले आप short form जो है वो directly आप a plus plus भी use कर सकते हो okay और वह answer एगा कोई chain नहीं होगा plus plus तो हो गई fine और जैसे मैंने कहा कि जरूरी नहीं है कि यहाँ पे increment use होना चाहिए आप decrement भी use कर सकते हो पर उसके लिए fair values को reverse करनी है तो मानलो आपको 20 बारी गुमा नहीं थी तो हम यहाँ पे 20 से शूरू करेंगे और एक को greater than 20 नहीं पर 10 करेंगे तो reverse आगी तो अगर हम 20 से लूप शुरू करते हैं और 10 तक जाते हैं तो of course हमें increment नहीं decrement यूज करना है अगर हम increment यूज करते हैं तो of course वो infinite loop में चल जाएगी 20 का 21 होगा 22 होगा और टेन होगा ही नहीं तो false केसे होगा और अगर condition फॉल्स नहीं होते हैं लूप खत्म कैसे होगी तो तब उसके decrement करना जरूरी हो जाता है तो अब 20 का 19 होगा 19 का 18, 17 और फिर 10 होगा 10 से फिर फॉल्स होगा लूप खत्म होगी तो फाइन अब इसको टेस्ट करते हैं लेट सी दे आउटपूट तब जेखिए अब यह वेली शुरूँ 20 से 19, 18, 17, 16, 15, 14, 12, 11 अब 11 जैसे 10 हुआ तो 10 is greater than 10 वो condition false होते है because 10 is equal to 10 greater नहीं होते है 10 is not greater than 10 तो और वो condition false होने पर यह लूप खत्म होई और यह फॉल्स से बाहर आके आपको answer the output So this is how we run loop for loop statement So अब तक हमने देखा looping statement जिसमें हमने first statement देखा Next topic looping statements में हम देखेंगे while and do well in C sharp. Thank you very much